हेलो जी, आप जुड़ रहे हैं science study by Yogesh Sinha के साथ। मैं बताने जा रहा हूँ टीएमवी अर्थात तंबाकू मोजेक वायरस के बारे में। तंबाकू मोजेक वायरस आखिर होता क्या है? विषाणु, एक प्रकार का जो विषाणु है अर्थात वायरस, ये वायरस जो है अकोशिकीय, क्या होता है? अकोशिकीय होता क्या है देखते हैं इसकी जो खासियत, अकोशिकीय, अकोशिकीय होता है। और दूसरी बात है परासूक्ष्मदर्शी, परासूक्ष्मदर्शी है। क्योंकि ये ऐसे छोटे-छोटे नग्न आँखों से इसको जो है देखा नहीं जा सकता है। ये प्रोटीन के आवरण में स्थित जो है नाभिकीय अम्लों की जो है बनी संरचना होती है, क्योंकि ये जीवित कोशिका के अंदर ही जनन करती है, बाहर एक रासायनिक अणु के रूप में रहती है। ठीक, अब ये विषाणु जो है किसने लिया था और कहाँ से ऐसे शब्द आए थे? तो जो ग्रीक के, जो ग्रीक शब्द है जिसको वाइवम से इसको लिया गया था। दूसरी जो पॉइंट है इसको कहाँ से लिया गया था? वाइवम, वाइवम से लिया गया है। तीसरी जो बात है इसमें जो तरल विष, तरल विष होता है, ये तरल विष जो है इस विषाणु में पाया जाता है, जो कि क्या करता है, रोग उत्पन्न करने का काम करता है। किसमें? जो विषाणु पौधे एवं जंतुओं में, जो ट्यूलिप में के पौधे में, ट्यूलिप के जो है एक पौधे पाया गया, पाया गया था, ट्यूलिप, ट्यूलिप के पौधे में, पौधे में जो है पाया गया था। ठीक, किया था कि इसे ग्रीक नाम दिया था ट्रिप ब्रेक, ट्रिपलिप ब्रेक नाम इसको दिया गया था। क्योंकि विषाणु जो है किसके बने होते हैं? प्रायः किसके? प्रोटीन, प्रायः प्रोटीन और नाभिकीय अम्ल, नाभिकीय अम्ल, नाभिकीय अम्ल के बने होते हैं। पादप विषाणु के जो नाभिक अम्ल है वह किसमें पाया जाता है? आरएनए में। किसमें पाया जाता है? आरएनए में पाया जाता है। और यह है जबकि जो है जंतु में, ठीक, जो आरएनए किसमें पाया जाता है? पादप में। और जो जंतु है, जंतु में क्या पाया जाता है? डीएनए, डीएनए में ये पाया जाता है। ठीक, अब इसके जो है, अब ये तो हम समझ गए कि ये जो है किसमें क्या होता है, एक गुण है। अब इसमें हम जानते हैं कि विषाणु की प्रकृति कैसे होती है। तो विषाणु की जो प्रकृति है प्रकृति है उसको दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला है निर्जीव की ये समान समानता और दूसरा है सजीवों के समान समानता। पहला है निर्जीव निर्जीव व दूसरा है सजीव। निर्जीव और सजीव के बारे में इसके जो है समानता दिखाना है। तो इसकी जो समानता क्या होती है, एक रवे के रूप में, जो निर्जीव है उसको हम रवे के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। और इसमें जो है किसका अभाव हो जाता है, अभाव किसका होता है, अभाव इसका जो है अभाव क्या क्या नहीं पाया जाता है कि इसमें जो निर्जीव के समान जो समानता है, तो इसमें जो है कोशिका भित्ति, दूसरा है जीवद्रव्य और तीसरा जो है एंजाइम। ये तीनों चीज़ का जो है इसमें विषाणु की जो निर्जीव समानता है उसमें जो है अभाव होता है। और ये क्या हो जाते हैं, स्वयं के जो है उत्प्रेरक, अर्थात क्या करते हैं, गुणन कर लेते हैं, उत्प्रेरक होते हैं, स्वयं उत्प्रेरक, ये स्वयं उत्प्रेरक हो जाते हैं। अब हम दूसरा देखते हैं कि विषाणु के समान जो है विषाणुओं में जो सजीवों के समान जो समानता है, ठीक, ये सजीवों के समान जो समानता है, इसमें हम देख सकते हैं कि ये जो है अनुकूलन क्षमता पाई जाती है। अनुकूलन क्षमता अर्थात ये बोल सकते हैं कि ये अपने ही जो अनुकूली जो प्राकृतिक वातावरण है उसमें ही क्या करते हैं, जीवन यापन, अर्थात उसका जो अपने अंदर ही जो है पोषण, गुणन और विभाजन, ये तीनों तरीके से जो है अनुकूलन क्षमता इसमें अनुकूलन क्षमता पाई जाती है, अनुकूलन क्षमता पाई जाती है। प्लस इसमें उत्परिवर्तन भी होता है, उत्परिवर्तन, उत्परिवर्तन भी हो जाता है। और तीसरा जो है इसमें जो प्रोटीन एवं नाभिकीय अम्ल के तो बने हुए होते हैं, और इसमें क्या होता है, वृद्धि और प्रजनन भी होता है, वृद्धि भी हो जाता है और प्रजनन, ये तीन चार जो हमारे जो गुण हैं या लक्षण इसमें दिखाई देते हैं। अब हम देखते हैं कि इसमें जो पादप विषाणु में या टीएमवी की जो अति सूक्ष्म संरचना कैसी होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, पहले मैं लिख देता हूँ यहाँ पे जो है जो विषाणु हैं, विषाणु जो होते हैं वे क्या होते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? न्यूक्लियोप्रोटीन के जो है बने होते हैं। और इसका जो आकार है, इसका जो आकार है, यही लिखना, आकार जो होता है किस कितना होता है, दस एन एम से अर्थात नैनोमीटर से तीन सौ नैनोमीटर। ये लिखना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इसी से ही नंबर मिलता है। और ये जो है एक सूक्ष्मतम विषाणु होता है, टी वाई एम वी। सबसे जो है छोटा जो विषाणु है उसको हम क्या बोल सकते हैं, टी वाई एम वी, सबसे छोटा, सबसे छोटा विषाणु, सबसे छोटा विषाणु है। क्योंकि ये क्या होता है, एक क्रिस्टल के समान। और सबसे, अ, अ, सबसे जो है बड़ा विषाणु कौन सा है, टी एम वी। सबसे बड़ा विषाणु जो है टी एम वी है, सबसे बड़ा विषाणु, सबसे बड़ा विषाणु है। अब हम इनकी जो संरचना कैसे है, दो भागों से मिलकर बना हुआ है। दो भागों से मतलब किन किन चीज़ों से, प्रोटीन आवरण। अब इसमें जो है संरचना हम देखते हैं। तो पहला है प्रोटीन और दूसरा है प्रोटीन आवरण और दूसरा है नाभिकीय अम्ल। ये तीन, ये दो चीज़ों से ही मिलकर जो है बना होता है। क्योंकि इसमें जो टोबैको अर्थात tobacco mosaic virus है, ये इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी ज्ञात करने पर ही पाया जाता है। क्योंकि ये जो है क्रिस्टल के रूप में। दूसरी जो बात है इसमें, ये क्रिस्टल, क्रिस्टल के रूप में, क्रिस्टल के रूप में होती है। और इसका जो बाह्य आवरण है वो प्रोटीन का बना होता है। अब ये छोटे छोटे प्रोटीन मिलकर ही, अर्थात प्रोटीन प्लस प्रोटीन, ये छोटे छोटे प्रोटीन मिलकर ही क्या बनाते हैं, हमारे कैप्सिड, जो कैप्सिड, कैप्सिड बनाते हैं। और कैप्सिड कौन सा है, ये, ये जो कैप्सिड है यही जो है कैप्सिड होता है। इसमें छोटे छोटे कैप्सिड मिलकर, मिलकर ये बने होते हैं, जिन्हें क्या कह सकते हैं हम, कैप्सोमियर्स, कैप्सोमियर्स कह सकते हैं, कैप्सोमियर्स भी इसे कह सकते हैं। और छोटी सी जानकारी और है, इसमें टी एम वी जो कैप्सोमियर्स होता है कितना पाया जाता है, लगभग इसमें 2130 की जो संख्या है इसमें पाई जाती है। 2130 की जो छोटी छोटी कैप्सोमियर की संख्या इसमें पाई जाती है। और कैप्सोमियर में लगभग कितने अमीनो अम्ल होता है, अमीनो अम्ल की बात की जाए तो इसमें डे अमीनो अम्ल, अमीनो अम्ल जो है ये डेढ़ सौ पाए जाते हैं। और इसमें जो प्रोटीन का भाग है पंचानवे परसेंट भी होता है। और इसमें जो छोटे छोटे जो आरएनए होते हैं ये कितने पाए जाते हैं, आरएनए जो है, आरएनए के जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं ये छः हज़ार चार सौ पाए जाते हैं। और इसमें जो है टीएमवी में जो है कुंडलित होते हैं। इसके जो स्टैंड है यहाँ पे देख सकते हैं, इसका जो स्टैंड है अर्थात आरएनए का जो यहाँ पे स्टैंड दिखाया है, एक छोटे-छोटे जो है मोती के समान दिखाया गया है जो आरएनए का स्टैंड बनाते हैं। और इसकी जो लंबाई है यहाँ पे दिखाई गई है, जो हमने पहले कितना बताया था, आकार, आकार जो है दस नैनोमीटर से यहाँ पे तीन सौ नैनोमीटर तक बताया था। अब विषाणुओं का जो है यहाँ पे वर्गीकरण हम देखते हैं। विषाणु का वर्गीकरण, विषाणु का जो है वर्गीकरण, ये लास्ट टॉपिक है इस पार्ट का। पहला है पादप वायरस, वायरस है जो कि पादप वायरस। दूसरा है मेले मैमेलियन वायरस, मैमेलियन वायरस। और तीसरा है कीट वायरस, चौथा है बैक्टीरियल वायरस। ये चार चीज़ों के अनुसार इसको वर्गीकरण किया गया है। किसके आधार पर? वायरस के रोग। इसका जो वर्गीकरण है कैसे किया गया था? वायरस के रोग और पोषक, इनके आधार पर ही किया गया था। किसने? प्रो फ्रोबिशर ने, फ्रोबिशर ने इसको। Thank you. यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।